हेलो एंड नमस्कार मित्रों, आज की इस वीडियो में पुनः आप लोगों को स्वागत है। आप लोगों में से ही बहुत से स्टूडेंट का, बहुत से माताओं बहनों का और बहुत से पेरेंट्स का, इवन गार्जियन का भी कॉल आता है कि सर B.Ed में एडमिशन लेना है या अपने बच्चे को दिलाना है या या किसी रिश्तेदार को, दोस्त यार को, किसी को भी एडमिशन दिलाना है। इससे रिलेटेड काफ़ी सारे क्वेश्चंस आपके द्वारा, आप लोगों के द्वारा, आप सभी हमारे चाहने वालों के द्वारा, हमें सभी प्यारे देशवासियों के द्वारा मेरे पास तक पहुंच रहा है। और उन्हीं क्वेश्चंस में से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आप लोगों के दिमाग में घूम रहा है अगर हेलीकॉप्टर की तरह। ये क्वेश्चंस, फ़ी क्या है, admission process क्या है, डॉक्यूमेंट में क्या-क्या लगेगा एडमिशन प्राप्त करने के लिए, ये क्वेश्चंस आप लोगों के भी दिमाग में अगर सर्किल की तरह घूम रहा है, इधर से उधर फ्लॉट कर रहा है या हेलीकॉप्टर की तरह इधर से उधर आपके दिमाग में कौंध रहा है, ये फीस क्या लगेगा B.Ed में, admission process क्या है, डॉक्यूमेंट कौन-कौन सी लगेगी, तो आज की इस वीडियो में हम इसी क्वेश्चन से रिलेटेड बहुत सारे इन्फॉर्मेशन देंगे और इसको स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को डिटेल डिस्कस करके बताएंगे कि फ़ी क्या लगेगा लगभग और एडमिशन की प्रोसेस क्या है, डॉक्यूमेंट के लिए कौन-कौन सी डॉक्यूमेंट आपको रिक्वायर होगा एडमिशन प्राप्त करने के लिए, बेसिकली एमपी यानी कि मध्य प्रदेश में, ठीक है। बेसिकली मैं बात एक चीज़ बता देना चाहता हूं प्यारे मित्रों, आप लोगों में से बहुत से बच्चे जो कि बिहार से हैं और आप लोगों का B.Ed एंट्रेंस एग्ज़ाम जो है वो हो चुका है, उसका रिजल्ट भी आ चुका है। तो अब आप लोग को देरी बिल्कुल नहीं करना चाहिए। जिसको एडमिशन लेना है सीरियसली, कृपया आप लोग फ़ौरन डिस्क्रिप्शन में जो नंबर दिया गया है उस नंबर पे आप मुझे कॉल कीजिए, कांटेक्ट कीजिए, WhatsApp पे सारा डिटेल प्रोसेस समझिए और एडमिशन अपना सुनिश्चित कराइए, ठीक है। Let's continue. सबसे वाइटल क्वेश्चंस जो होते हैं आप लोगों के दिमाग में कि सर फीस क्या रहेंगे। मेरे प्यारे मित्रों, आप सभी देशवासियों से मैं कहना चाहता हूं कि देश में विभिन्न कॉलेज हैं, अलग-अलग फीस स्ट्रक्चर हैं सभी कॉलेज का, किसी भी कॉलेज का फीस सेम नहीं है। साफ-साफ क्लियर मैं बता देना चाहता हूं कि गवर्नमेंट कॉलेज के फीस अलग होते हैं, प्राइवेट कॉलेज का फीस अलग होते हैं। प्राइवेट कॉलेज में भी जो बहुत पहले इस्टेब्लिश है कॉलेज, बहुत अच्छा रेपुटेड कॉलेज है, उसका फीस डिफरेंट होता है। जो नया-नया कॉलेज बन के अभी तैयार हुआ है और किसी ग्रामीण इलाके में है तो उसका फीस बहुत ही कम होता है। तो डिफरेंट डिफरेंट कॉलेज का फीस डिफरेंट डिफरेंट होता है। कोई भी स्टूडेंट कमेंट में करता है या कोई स्टूडेंट, कोई भी जानने वाला आपको बहुत ही कम में बोलता है फीस, तो even yes it is possible, आपको बहुत ही कम फी में भी अवेलेबल है। मैं खुद आप लोगों को अगर बता दूं तो बहुत सारे ऐसे गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है जहां पे दस बारह हज़ार में भी एडमिशन मिलता है, लेकिन वहां पे एंट्रेंस एग्जाम क्वालिफाई करना पड़ता है, जैसे कि B H U one of them.
बट मैं अभी बात कर रहा हूँ B.Ed में एडमिशन अगर आप लेना चाहते हैं, वो भी गवर्नमेंट कॉलेज में नहीं, प्राइवेट कॉलेज में, MED में, DELED में, इन सभी कोर्स में अगर आप एडमिशन प्राप्त करना चाहते हैं तो ये एक एवरेज फीस मैं बता रहा हूँ अभी वर्तमान समय के लिए। हो सकता है आप अगर हमें नेक्स्ट मंथ में या आप किसी अदर सेशन में बात करें तो ये फीस वेरी करें, ये फीस कुछ अलग हो उस समय, ठीक है। तो ये अभी वर्तमान सेशन में क्या फीस चल रहा है वो मैं आप लोगों के साथ साझा कर रहा हूँ स्क्रीन पे। साफ साफ यहाँ पे आप लोगों को दिख रहा होगा कि सत्तर हज़ार जो है वो B.Ed और DELED का ये जो फीस है अभी मेरे पास, ये मैं जिस कॉलेज में, मेरे पास जिस जिस कॉलेज से मैं एफिलेटेड हूँ, जिस जिस कॉलेज से मैं कॉन्टैक्ट के थ्रू करवाता हूँ एडमिशन, या जिस जिस कॉलेज में मेरा लिंक है, जिस जिस कॉलेज से मैं टाइप कर रखा हूँ, उस कॉलेज में आपको ऑन एन एवरेज सत्तर हज़ार से लेकर के नब्बे हज़ार तक में आपका कॉलेज कॉलेज का फीस है मेरे प्यारे मित्रों। और ये कॉलेज का फीस के अलावा भी बहुत सारे ऐसे चार्ज होते हैं जो कि आपको पे करना होता है, जैसे कि examination form fee, practical file charge and many more, book का study materials, something like that. Okay, तो ऑन एन एवरेज आप दिमाग में लगा के चलिए कि अगर आप B.Ed में एडमिशन लेने वाले हैं मेरे थ्रू या एमपी में कहीं पर भी लेने वाले हैं, किसी के भी थ्रू आप लेने वाले हैं, तो आपको नब्बे हज़ार से लेकर के एक लाख तक तो आपको दो साल में लग जाएगा आपको एडमिशन से लेकर के डिग्री प्राप्त करने तक, ठीक है। फिर भी मैंने ऑन एन एवरेज फीस यहाँ पे दिखा दिया। ये वर्तमान सेशन 2023 से लेकर के 2025 वाले सेशन में जो है अभी मेरे पास ये फीस है। हो सकता है इससे कम फीस में भी बहुत जगह अवेलेबल हो, इससे ज़्यादा फीस में भी अवेलेबल हो। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कि एक लाख डेढ़ लाख से भी ज़्यादा फीस दे करके अपना स्टडी कंप्लीट किए हैं। बहुत ऐसे स्टूडेंट हैं जो मात्र पचास साठ हज़ार दे करके भी अपना स्टडी कंप्लीट किए हैं। तो ये आप लोग बार बार क्वेश्चंस मत पूछो कि सर फीस क्या लगेगा। फीस हर एक कॉलेज का अलग अलग होता है, डिफरेंट कॉलेज का डिफरेंट डिफरेंट फीस स्ट्रक्चर होते हैं, ठीक है। तो आपका अलॉटमेंट लेटर आने के बाद पता चलेगा कि आपके कॉलेज का फीस क्या है, राइट। तो थोड़ा धैर्य रखिए, लेकिन ऑन एन एवरेज दिमाग में लगा कर रखिए कि आपको नब्बे हज़ार से लेकर के एक लाख रुपए लग जाएगा अगर आप प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेंगे B.Ed में, ठीक है। वो भी मेरे थ्रू तो इतना कम में हो जाएगा। अगर हो सकता है इससे कहीं ज़्यादा में हो रहा हो, कहीं कम में भी हो रहा हो, तो आप लोग देख लीजिए खुद, आप लोग समझदार हैं और आप लोग बहुत ही ज्ञानी बंदा हैं और आप लोग ग्रेजुएट भी हैं। Let's continue next slides. Next slide की अगर मैं बात करूं तो आप लोगों को इस कोर्स में से किसी भी कोर्स में अगर आपको एडमिशन प्राप्त करना है या प्रवेश प्राप्त करना है, B.Ed में, B.P.ED में, M.P.ED में, MED में, B Ed M Ed integrated course है जो कि तीन साल का, ठीक है। B A B Ed it is also integrated course, B S C B Ed, ठीक है, D L Ed and part time. इस कोर्स में से किसी भी कोर्स में अगर आपको admission प्राप्त करना है तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। और इसका क्या प्रोसेस है, अभी जो admission process चल रहा है उसका मैं साफ-साफ क्लियर बता देना चाहता हूँ आप लोगों को। देखिए, सबसे पहले आपका रजिस्ट्रेशन होगा, जिसे हम हिंदी में पंजीयन कहते हैं। देन उसके बाद महाविद्यालय का चयन होगा, महाविद्यालय का चयन होगा और आपके पाठ्यक्रम का भी चयन होगा। पाठ्यक्रम का चयन करने के बाद देन आप लोगों को दस्तावेज का सत्यापन कराना होगा। और ये दस्तावेज का सत्यापन जो है कोरोना काल के बाद से ऑनलाइन हो जाता है, लेकिन इस बार हो सकता है कि ऑफलाइन आकर के उपस्थित होकर के आपको कराना पड़े। हर एक समय रूल रेगुलेशन थोड़ा बहुत यूनिवर्सिटी का जो है वो चेंज होते रहता है, तो आपको उस समय जिस समय आप admission ले रहे हैं उस समय क्या न्यूज़ है वो अपडेट आपको रहना पड़ेगा। आप किसी के भी थ्रू admission ले रहे हैं तो आपको अपडेट रहना पड़ेगा उस समय, राइट। हो सकता है आपका ऑनलाइन सत्यापन हो जाए। अगर जिस बच्चे का ऑनलाइन सत्यापन नहीं होता है उसको ऑफलाइन सेंटर पे उपस्थित होकर के सारे डॉक्यूमेंट लेकर के ओरिजिनल डॉक्यूमेंट यानी कि दस्तावेज का सत्यापन कराना होता है। देन उसके बाद मेरिट लिस्ट एवं सीट का आवंटन होता है। देन अपना आवंटन पत्र जिसे अलॉटमेंट लेटर कहते हैं वो आप डाउनलोड कर पाएंगे। वो उसके बाद आप शुल्क का भुगतान करके टीसी और माइग्रेशन अपने कॉलेज को सबमिट करेंगे तो आपका प्रवेश सुनिश्चित माना जाएगा, यानी कि आपका प्रवेश जो है वो बिल्कुल सुनिश्चित माना जाएगा, यानी कि कंफर्म हो जाएगा आपका प्रवेश। तो ये जो है प्रोसेस है मेरे प्यारे मित्रों, ये प्रक्रिया है। इन सभी कोर्स में से किसी भी कोर्स में अगर आपको admission लेना है तो ये प्रोसेस को आपको फॉलो करना होगा, देन आपको admission कंफर्म मिल जाएगा। ये सारे प्रोसेस अगर आप लोगों को कहीं से भी किसी ग्रामीण, सुदूर ग्रामीण इलाके में है या आप वर्किंग है, जॉब पर्सन है, घरेलू महिलाएं हैं या कोई भी मेरे भाई बहन हैं, आप लोगों को अगर मेरे थ्रू admission लेना है तो ये सारे प्रोसेस मैं आपके बिहाफ पे कर देता हूँ। आपको कहीं इधर उधर भटकने की ज़रूरत नहीं है। आप मुझे नीचे में डिस्क्रिप्शन में जो नंबर दिया गया है उस नंबर पे आप मुझे WhatsApp का WhatsApp के माध्यम से अपना नाम और आप कहाँ से बात कर रहे हैं और किस कोर्स में आप admission लेना चाहते हैं वो लिख करके भेजिए। मैं आपको डेफिनेटली हेल्प करूँगा और मदद करूँगा, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, आपको कोई पैसा देने की ज़रूरत नहीं है। This is the process, step by step आपको मैं साफ-साफ बता दिया हूँ। तो ये प्रोसेस आप ध्यान से देख लीजिए, इस प्रोसेस को फॉलो करके आपको admission सुनिश्चित करना होगा। नेक्स्ट बात करते हैं required डॉक्यूमेंट की। required डॉक्यूमेंट में क्या-क्या लगेगा, जो कि इसेंशियल और कंपलसरी डॉक्यूमेंट है वो लगेगा ही लगेगा। तो बिल्कुल आप अपने इन सभी डॉक्यूमेंट को रेडी कर लेना admission से पहले पहले।
टेंथ का मार्कशीट आपको प्रॉपर स्कैन करके अपलोड करना होता है। ट्वेल्थ की मार्कशीट, ग्रेजुएशन की मार्कशीट, अगर आप B.Ed में लेना चाहते हैं एडमिशन तो, अगर आप अदर कोर्स में लेना चाहते हैं MED में या DELED में, DELED में, तो उसके अकॉर्डिंग आप अपना मार्कशीट एवं रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट वेरी कर जाता है अलग अलग। लेकिन ये जनरल डॉक्यूमेंट है जो कि इसेंशियल टेंथ ट्वेल्थ का मार्कशीट तो ईच एंड एवरी कोर्स में लगता ही लगता है। TC migration, Aadhaar card, photo, signature, ठीक है, ईमेल आईडी एक होनी चाहिए आपके पास, वो जो कि आजकल सबके पास है। अगर आप मोबाइल यूज कर रहे हैं तो उसमें ईमेल आईडी लॉगिन होगा ही, एंड मोबाइल नंबर, जिसके थ्रू आपका एक रजिस्ट्रेशन होता है। इन सभी डॉक्यूमेंट के बाद सबमिट होता है, ये सारे डॉक्यूमेंट अपलोड होता है और प्रॉपर एक प्रोसेस के द्वारा ये सारे डॉक्यूमेंट वेरीफाई होता है, राइट। ऑनलाइन हो गया तो अति उत्तम, अगर ऑफलाइन हुआ तो आपको उपस्थित होना पड़ता है सेंटर पे जाकर के, जो कि आपको आने जाने का ट्रैवलिंग कॉस्ट भी इंक्रीज कर देता है आपके फीस में, यानी कि आपके B.Ed के दौरान, ठीक है। देन कुछ नॉन इम्पॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है, डोमिसाइल सर्टिफिकेट। ये आप थर्ड राउंड से आगे में अगर किसी राउंड में पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो आपको डोमिसाइल लगाना पड़ेगा एमपी में, क्योंकि वहाँ पे जो है पचहत्तर परसेंट सीट जो है आरक्षित होते हैं सिर्फ एमपी के डोमिसाइल वाले स्टूडेंट के लिए, ठीक है। मात्र पच्चीस परसेंट सीट पे अदर स्टेट वाले जो है एडमिशन प्राप्त कर सकते हैं। तो इसी वजह से क्या होता है कि बहुत सारे काउंसलर जो हैं वो पच-, ये पचहत्तर परसेंट में आपको शामिल करने के लिए डोमिसाइल बना करके आपका एडमिशन दिला देता है वहाँ पे, जो कि एक लीगल तो नहीं है, लेकिन बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट कर रहे हैं अभी भी, और प्रीवियस ईयर में भी, प्रीवियस सेशन में भी बहुत सारे स्टूडेंट ने किया है। और काफ़ी ऐसे मेरे पास कॉल आता है कि सर मैंने वहाँ पे मेरे डोमिसाइल यस करके कर दिया है, तो दैट्स नॉट प्रॉब्लम, कोई ज़्यादा बड़ा बिग इशू नहीं है आपका भी या आपके किसी रिलेटिव्स का वहाँ का डोमिसाइल, एमपी का डोमिसाइल बना करके एडमिशन दिला दिया है। तो मैं ये बात कर रहा हूँ अदर स्टेट वाले के लिए जो एमपी के नहीं है। जो एमपी का है उसको तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर भी अगर आपको डोमिसाइल नहीं चाहिए वहाँ का, आप अपना जहाँ पे हैं वहीं का निवास स्थान के थ्रू आपको एडमिशन लेना है, तो आप क्या कीजिए, पहला राउंड और सेकेंड राउंड जो एडमिशन का अभी होने वाला है उसमें पार्टिसिपेट कीजिए, ठीक है। आप सारा डॉक्यूमेंट स्कैन करके मुझे भेजिए, आपको फर्स्ट एंड सेकेंड राउंड में जो है वो जनरल है, सबके लिए कॉमन है, सभी पूरे देश के कहीं के भी विद्यार्थी हैं, तो आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं, आपको कोई डोमिसाइल की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है। फर्स्ट और सेकेंड राउंड में बस ध्यान रखिए ये बात। Let's come to the next point. ये कुछ अगर आप स्पेशल इनकम सर्टिफिकेट एवं कास्ट सर्टिफिकेट वगैरह लगा करके कुछ स्पेशल रिजर्वेशन लेना चाहते हैं, अगर कोई एस सी एस टी हैं या इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन से हैं ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के, तो उन लोगों के लिए ये इनकम और कास्ट सर्टिफिकेट लगा करके हो सकता है उसके फीस वगैरह में या समथिंग डिफरेंट या कुछ कम हो जाए, कंसेशन हो जाए या कुछ स्कॉलरशिप वगैरह में मदद मिल जाए। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट हैं जो कि आपको चाहिए ही चाहिए। इससे पहले ये लास्ट के जो दस ग्यारह बारह है ये उतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है, इतना में ही आपका एडमिशन हो जाएगा अगर आप बिहार से हैं या किसी अदर स्टेट से हैं तो, वो भी फर्स्ट और सेकेंड राउंड में एडमिशन लेते हैं तो। थर्ड राउंड में अगर पार्टिसिपेट करते हैं तो फिर आपको डोमिसाइल भी ज़रूरी होता है, डोमिसाइल बनाना पड़ेगा जो कि ऑन एन एवरेज हज़ार से बारह सौ रुपया तक आपको लग जाता है डोमिसाइल बनाने का। पंद्रह सौ भी रुपया लग जाता है, वो डिपेंड करता है कि आप किसके थ्रू बना रहे हैं, कहाँ से बना रहे हैं, कैसे बना रहे हैं। आप खुद से बना लीजिए अगर आपको बनाना आता है तो आप अच्छी बात है, आप फ्री ऑफ कॉस्ट भी बना सकते हैं। Let's come to the next point. That's all, that's all in this video. Thanks for watching. आप लोगों का कीप सपोर्ट और लव का मैं बहुत बड़ा प्यासा हूं, तो प्लीज़ आप लोगों से हाथ जोड़ करके रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि कृपया आप लोग हमारे इस चैनल को, यानी कि आप अपने इस चैनल को सपोर्ट करें, लाइक करें, शेयर करें और अपना प्यार दिखाते रहें। और कोई भी इंक्वायरी लेना हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, शेयर कॉल कर सकते हैं इवन, ठीक है। जब मैं खाली रहूँगा तो डेफिनेटली आपका कॉल पिकअप करूँगा। अगर नहीं कहीं व्यस्त हूँ तो आप एक बार टाइम ले लीजिए व्हाट्सएप पे मैसेज करके कि sir in which time you are comfortable to talk with me, then definitely हम जो है आपके साथ बातचीत करेंगे, ठीक है। अगर हमारे पास कोई खाली टाइम हो या कभी भी, तो बिल्कुल पोलाइटली बात कीजिए, नो प्रॉब्लम। आप जब भी चाहें तब हमसे बात कर सकते हैं, कोई ऐसा बिग इशू नहीं है, हम भी आप लोगों के तरह ही हैं। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोगों का दिन मंगलमय और शुभ रहे।